प्रदेश बर में कोरोना से खाहकार मचा हुआ है एक सब्ता के अंदर एक लाग से ज़्यादा कोरोना मरीजों की पुष्टी होने से स्वास्ते विभाग में हड़का मचा हुआ है हमारे संबादाता ध्वज आरिया के रिपोर्ट देखिए है जो पॉजिटिव मरीज है अगर पिछले साथ दिनों की बात की जाए तो राजिस्तान में एक लाग से ज़्यादा कोरोना पॉजिटिव मरीज आ चुके हैं और करीब जो है साड़े चार सो के आसपास राजिस्तान में मौते हो चुकी हैं यह आंकडे जो है कहानी अच्छी न नजारा है यहां जो है मरीजों की लाइन लगी हुई है और जो आईस्यू की जो बैड हैं उनकी जो कमी है साफ तर पर देखी जा सकती पूरे देश में ऑक्सिजन का संकट है लेकिन राजिस्तान की बात की जाए तो राजिस्तान में जो ऑक्सिजन का संकट है अभी फिलाल बना हुआ है लेकिन जो सरकार की तरफ से दावे किया जा है कोटा और और अक्सिजन की सप्लाई जो है लगातार हो रही है और उसके साथ साथ में जिस तरीके से मरीज बढ़ रही है तो उसको ले कर कई जो बड़े लोग हैं भामा शाह हैं वो आगे आए हैं 500 बैट के उन्होंने यहां पर कॉरिंटाइन सेंटर बनाए हैं और कोरोना के मरीजों के लिए उन्होंने 500 बैट के कई जो है जो अस्पिताल खोलने की उन्होंने जो है काफी हत्तक विवस्ता की है तो राजिस्तान की बात की जाए तो राजिस्तान में हाला फिलाल अभी खराब हैं राजिस्तान की सरकार ने कोरोना की वैक्सीन है वो मुख्यमंत्री अशोग गैलोट ने फ्री कर दी है ये एक अच्छी राहत की खबर है और उसके साथ साथ में मुख्यमंत्री अशोग गैलोट के इस प्रियास के साथ मुख्यमंत्री अशोग लगातार V.C. का दोर जा रही है और ये जो इंतिजामात हैं तो पूरी तरीके से यहां बताए जा रहे हैं प्रिशाषचन के तरफ से मुख्यमंत्री अशोक गेलोत और स्वास्ति वाग की पूरी तरीके से इंतिजामात पूरे हैं और आने वाले समय में अगर जंता समझती ह है तो ये हालात हैं वो कई कई हद तक जो है शुदर सकते हैं और उसके सासाथ में मुख्य मंत्री अशोग गैलोत लगातार अपील कर रहे हैं लोगों से घर हो रहने की और एक सबसे बड़ी बाद तरफ से मुहिम चलाई जा रही है कि लोग अपने घरों में रहें तभी सुरक्षिद रह सकते हैं कुरुना की जंग जी सकते हैं सेयोगी नरंदीर सिंग के साथ इंडिया न्यूज जैपुर